हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसके लिए बहुत सारे बच्चे काफ़ी टाइम से कह रहे थे कि ये हमारा पेंडिंग है तो इसको ख़त्म करवाया जाए। बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स पिछले कुछ महीनों में चल रहे थे, तो लेकिन फिलहाल वापस से पूरी एनर्जी के साथ अब जो हमारे थोड़े से टॉपिक्स रह गए अब उसको ख़त्म करेंगे। उसके बाद आपके प्रैक्टिस सेशन चलेंगे लाइव क्लासेस के रूप में। तो आप लोग इस चैनल पे पहली बार है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। आज हम करेंगे अलजेब्रा। अलजेब्रा के बारे में हम लोग जो चीज़ें करेंगे वो आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों के इस एग्जाम के लिए अगर मैं बात करूं तो डर सा रहता है कि अलजेब्रा एक्सप्रेशंस या बेसिक अलजेब्रा किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो हम आज पहले पार्ट में क्वेश्चंस पे आएंगे सीधा। मैं आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना सिखाऊंगा बिना किसी Formula के। आप लोग मैक्सिमम, अगर मैं बात करूं, अगर आपका दिन अच्छा होगा तो आप लोग 90% अलजेब्रा के क्वेश्चंस को बिना Formula याद किए भी कर सकते हैं। तो हम लोगों का जो एक कंसेप्ट चलता है जिसमें हम लोग एक ही कंसेप्ट को लेते हैं, फिर आप लोगों ने हमारे साथ अगर एवरेज पढ़ा हो या प्रॉफिट लॉस पढ़ा हो, आप लोगों ने देखा होगा कि मैं बहुत मिनिमम फॉर्मूलाज पे काम करता हूँ, ट्रिक्स के ऊपर, और एक कंसेप्ट को पकड़ के हम लोग हर एक क्वेश्चन को, हर एक टाइप को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो आज हम पार्ट वन करेंगे। ये आप लोगों के Jkssb एसएससी के पेपर में पूछा जाएगा। एक बार इस सिलेबस पे नजर डाल देते हैं। यह एक जर्नलाइज सिलेबस है। अगर मैं बात करूं क्वांट और रीजनिंग का, जिसमें मैंने आप लोगों को कहा था कि आप लोगों के मार्क्स जो है वो 90% के ऊपर आएंगे, उसकी गारंटी मैं लेता हूं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक मेंशन है बेसिक अल्जेब्रिक। तो बेसिक अल्जेब्रिक में आ, दो तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं, या तो बहुत बेसिक पूछ लिए जाएंगे, हम उसको भी डिस्कस करेंगे, या तो थोड़े एडवांस जाएंगे। तो हम लोग दोनों को तैयार करेंगे ताकि वर्स्ट केस सिनेरियो में भी हम लोग इसका आंसर करके आए। इसके अलावा हमारा जो यहाँ पे रीजनिंग की बात करूँ, पहला पार्ट ऑलमोस्ट खत्म है और दूसरा पार्ट भी हमारा ऑलमोस्ट यहाँ तक खत्म है। अब एक दो टॉपिक हमारे इसके रह गए, वो भी हम जल्दी खत्म करके फिर इसके प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे। और इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में वो है प्रैक्टिस। तो आज ही इस लेक्चर के बाद रीजनिंग के आप लोगों को 500 MCQs और हमारी ऐप पे VLW के कोर्स पे मिल जाएंगे, हम लोग अपलोड कर देंगे। तो जो लोग ये लेना चाहते हैं आप TRIPLE S app को डाउनलोड करो। वो टेस्ट की फॉर्म में होंगे। अभी तक अराउंड अगर मैं जो हमारा कोर्स है 400-500 रुपये का वो कोर्स है, उसमें इस समय पे 5000 से ज़्यादा MCQs हर एक कंपोनेंट के अपलोड हो चुके हैं। Video Lectures के साथ साथ 5 फुल टेस्ट भी है, 5 और हम लोग अपलोड करेंगे। तो अगर आप लोग लेना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं इसके लिए, तो आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको ऐप पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। देखो, ऐसा तो है नहीं कि हम लोग अलजेब्रा करेंगे और Formula हमें बिल्कुल भी नहीं कर रहे। थोड़े से Formulas आप लोगों को याद रखते हैं। ये बेसिक 7th 8th 9th 10th की बुक में आपको मिल जाएंगे।
एक बार मैं वापस से रिवाइज करवा देता हूँ, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने मैथ छोड़े काफ़ी टाइम हो चुका है। सबसे बेसिक फॉर्मूलाज आपको याद रखने हैं, जिसमें सबसे पहला आता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, वो होता है आपका A square plus B square plus two A B. आपको ये इसका डेरिवेशन मैं यहाँ पे नहीं करवाऊंगा, और मुझे लगता है कि ये बेसिक फॉर्मूलाज हर किसी बच्चे ने पढ़े होंगे कभी ना कभी, तो आपको याद रखना है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ जाता है, उसके बाद वो क्या होता है हमारा, वो होता है A square plus B square minus two A B. ठीक है, ज़्यादा फर्क यहाँ पे नहीं होता, आप लोग इसको देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाला Formula है A square minus B square जो होता है हमारा A plus B into A minus B. तो ये जितने भी फॉर्मूलेज आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं आपको ये याद रखने हैं। इसी के साथ नेक्स्ट आप लोग देख सकते हैं A plus A cube plus B cube क्या होता है, ये होता है हमारा A plus B into A square minus A B plus B square. ये फैक्टर्स की फॉर्म में आ जाता है, और अगर वैल्यू की फॉर्म में पूछा जाए तो वो आता है हमारा ए प्लस बी का whole cube. A cube plus B cube क्या होता है, सॉरी ये ए प्लस बी का होल क्यूब था, इसको आप करेक्ट कर लेना, मैं अपनी पीडीएफ में इसको करेक्ट करके आपको पहुंचा दूंगा। ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है यहाँ पे, तो ए प्लस बी का होल क्यूब होता है A cube plus B cube minus sorry plus three A B into A plus B. ये फॉर्मूलाज आपको याद रखने हैं, ये करेक्शन यहाँ पे कर लेना। और सबसे ज्यादा अगर कई बार एग्जाम में जो यूज होता है वो आपका ये Formula आ जाता है। इसको मैं अलग से डिटेल में ड्राइव करके भी बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर्स में कि ये कैसे आया, बट एक ओवरव्यू के लिए आप लोगों को कुछ कुछ चीजें अब याद भी आना शुरू हो चुकी होगी। ये फॉर्मूलाज को आप लोगों को याद रखना है। अब बात करूंगा मैं सीधा क्वेश्चंस के ऊपर कि क्यों क्वेश्चंस के ऊपर मैं डायरेक्ट आपको लेके जा रहा हूं, क्योंकि देखो क्वेश्चंस इसमें बेसिक अलजेब्रा की अगर मैं बात करूं, हो सकता है आपके पेपर में आपको पहला क्वेश्चन इस तरीके का देखने को मिल जाए। ठीक है, ये एक बेसिक अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस में आ जाता है, ये पेपर में पूछा गया है क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चंस करने का तरीका क्या है, इसमें आपको गिवन होगा एक एक्सप्रेशन ऑलरेडी कि p into Q, अगर आपका p plus q plus p upon q है तो आपको एट इंटू टू की वैल्यू फाइंड करनी है। करने का तरीका बहुत बेसिक है, आपको p eight assume कर लेना है, q को आपको टू अज्यूम कर लेना है और इसको आपको बस इक्वेशन में डाल के सॉल्व करना है। ये आपका, अगर मैं बेसिक बात करूं, बहुत बेसिक यानी कि जीरो लेवल की अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की, तो उसमें ये माना जाएगा। तो आप इसको देख सकते हैं, ये क्या हो जाएगा आपका फोर्टीन। किस्मत अच्छी रही तो आपको क्वेश्चन ऐसे देख सकते हैं, अगर किस्मत आपकी थोड़ी सी खराब रही या फिर अगर आपको अच्छे लेवल के क्वेश्चन दिखे तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। दूसरा टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। अब यहाँ पे करें तो करें क्या, जाए तो जाए कहा, पहला सवाल बच्चों के दिमाग में ये आता है कि वैल्यू दे दी गई है a plus B plus C की टू सी है, ठीक है, यहाँ पे, और आपको बोला गया है आपको फाइंड करना है यहाँ पे s minus A square plus s minus B square plus s minus C square plus s square upon A square plus B square plus C square, और यहाँ पे आपको ये ऑप्शंस दिए।
इस केस में अब क्या किया जाए? तो ये चीज़ आज जो हमारा टॉपिक है, जो आज मैं आपको करवाना चाहता हूँ, वो पहली चीज़ यही है कि फॉर्मूलाज के बिना कैसे किया जाए। देखो रूल नंबर वन, ये आपको किसी बुक में रूल नहीं दिए जाएंगे, आपको जो यहाँ पे मैं रूल बोलता हूँ आप इसको अपने Notes पे ऐड ऑन कर लिया करो। देखो हमें क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना, हमें सिर्फ और सिर्फ इस वैल्यू पे जो हमें दी है इसको कुछ अज्यूम करना है। ठीक है, मैं मान लेता हूँ यहाँ पे a plus b plus c is equal to two s है। ठीक है, मान लो मैं a को मान लेता हूँ यहाँ पे जीरो, b को मैं मान लेता हूँ यहाँ पे जीरो, c को मैं मान लेता हूँ यहाँ पे टू। अब बच्चे कहेंगे कि सर टू क्यों वन क्यों नहीं, तो देखो यहाँ पे टू एस है, अगर मैं इस वैल्यू को लिख दूँ two is equal to two s, तो यहाँ पे ये एस की वैल्यू क्या आ जाएगी वन। अपनी कैलकुलेशन इजी करने के लिए मैंने यहाँ पे किया। अब आप लोगों के दिमाग में एक सवाल और आएगा कि सर अगर हम जीरो जीरो वैल्यू डाल रहे हैं तो हम सी को भी जीरो रख देते हैं, ठीक है, और एस की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी। तो रूल नंबर वन क्या कहता है, इसको प्लीज नोट डाउन कर लेना। रूल नंबर वन, ये बुक्स में रूल नहीं होता, ये मैं आपको अलग से बताता हूँ। जब कभी भी आप लोग कोई भी वैल्यू को अज्यूम करो, लिख लो इसको, जब कभी भी वैल्यू को अज्यूम करो मेक श्योर डिनोमिनेटर कभी भी आपका जीरो ना बने। ठीक है, आप लोगों ने जो सोचा मैंने भी सेम सोचा कि हम लोग जीरो रख लेते हैं। अगर मैं यहाँ पे तीनों को जीरो रख लूंगा तो इस इक्वेशन में ये जीरो बन जाएगा, और आपको पता है कि वन बाय जीरो क्या हो जाता है आपका इन्फिनिटी, तो इस वजह से हम इसको जीरो अज्यूम नहीं कर सकते। ठीक है, यहां तक क्लियर है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रीन को साफ कर देता हूँ, रूल आप लोग नोट कर लेना। तो ठीक है, यहां तक आप लोगों को पहली चीज क्लियर हुई। अब इस पे आगे क्या करेंगे, देखो अब सबसे पहली चीज क्या थी, मैंने ए की वैल्यू रख दी जीरो, बी की वैल्यू रख दी जीरो, सी की वैल्यू मैंने खुद रख दी थी टू, ताकि मेरी एस की वैल्यू जो है वो फ्रैक्शंस में ना जाए और डेसिमल्स में ना जाए। तो इसी से हम लोगों ने क्या निकाल दिया, इस इक्वेशन से हम लोगों ने अज्यूम कर दिया। अब मुझे कुछ नहीं करना, मुझे अब इस जो एक भारी भरकम क्वेश्चन है इस पे वैल्यूज को पुट कर देना है, यानी कि वन माइनस जीरो का whole square plus one minus zero का whole square plus one minus two का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या आएगा आपका, यहाँ पे आएगा आपका आ, ये क्या आएगा आपका, ये आएगा आपका एस हमारा सॉरी वन था, वन का whole square upon one plus sorry zero assume किया था ए को, बी को जीरो किया था और सी को किया था टू का स्क्वायर। ठीक है, यहां तक क्लियर है चीजें। अब वन माइनस जीरो का whole square one plus one plus two minus one minus one का स्क्वायर वन प्लस वन अपॉन में क्या आ गया दो का स्क्वायर, ये आ गया हमारा four by four. Cancel out कर दो, आंसर आ जाएगा यहाँ से वन। और ये वन है क्या, अब देखो यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखेगा सी, आप इसको आंसर मार्क कर सकते हो।
क्लियर है? ये आपका इस तरीके से आप लोगों ने आंसर निकाल दिया। क्या Formula इसमें यूज होगा ट्रेडिशनल वे में, क्या कंसेप्ट यूज होगा, हमें कुछ पता नहीं है। हम लोगों ने आंसर निकालना था, हम लोगों ने आंसर निकाल दिया। यहां तक पहला पॉइंट समझ आया कि वैल्यूज को अज्यूम कैसे करते हैं। हमें एक इक्वेशन में डालना है ताकि हम लोग जब भारी भरकम क्वेश्चंस में डालें तो हमारे फ्रैक्शंस में ना जाए, डेसिमल्स में ना जाए, इसका ध्यान रखना है। दूसरी चीज का हमें ध्यान क्या रखना है कि डिनोमिनेटर कभी भी हमारा जीरो ना बने, ये पॉइंट का ध्यान रखना है। एक और क्वेश्चन पे चलते हैं ताकि आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं यहाँ पे, ये बहुत ही अगर मैं बात करूं फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में आता है अलजेब्रा में। आप लोगों ने इस तरीके के क्वेश्चंस देखे होंगे, इन पे मैं एक अलग से लेक्चर भी लेके आऊंगा, सिर्फ समझाने के लिए किया। अब जरूरी नहीं है हर एक क्वेश्चन को हम लोग वैल्यू डालेंगे तो आंसर हमारा निकल जाएगा। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे कहा गया है a plus one upon a minus two is equal to four. अब वैल्यू डाल दो, क्या डालोगे, क्या वैल्यू डालोगे कि फोर आए, और टाइम इतना वेस्ट हमें करना नहीं है। और पूछा क्या गया है यहाँ पे हमसे, वैल्यू जो निकालने के लिए पूछी गई है वो कही गई है ए माइनस टू का whole square plus one upon a minus two का होल स्क्वायर। सबसे पहला पॉइंट इसमें अब किस चीज का ध्यान रखना है, सबसे पहली चीज का हमें ध्यान रखना है कि हमें तो पहले इस टर्म को इस तरीके में बनाना है कि हमारे पास इस तरीके की वैल्यू दिखना शुरू हो जाए, फिर हम वैल्यूज में इसमें Formula लगा के उसको बना सकते हैं। अब यहाँ पे आप लोग देखो, यहाँ पे हमें गिवन क्या है, सिर्फ ए, और यहाँ पे पूछा गया ए माइनस टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या किया जाए, अब देखो यहाँ पे एक चीज बताओ, अगर मान लो आपके पास एक वैल्यू है x plus y is equal to four, ठीक है, और आपसे x minus two बनाने के लिए कहा गया है, तो आप क्या कर दोगे, सिंपल यहाँ से भी दो माइनस कर दो, यहाँ से भी दो माइनस कर दो, वैल्यू तो बन जाएगी आप लोगों की। सेम मैं यहाँ पे कर देता हूँ, मैं दो को सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ दोनों साइड से, यानी कि a minus two plus one upon a minus two is equal to four minus two. अब आपको ये वैल्यू कुछ हद तक इसकी तरह मिलती जुलती दिखने शुरू हो गई है। अब क्या करना है, अब कुछ नहीं करना, अब हमें क्या पता है, हम इसको कर देंगे स्क्वायर दोनों साइड्स पे। ये अब बताओ a plus B का होल स्क्वायर जो मैंने स्टार्टिंग में आपको लिखा था वो क्या था, a plus B का, अगर मैं इन दोनों को कंप्लीटली स्क्वायर करता हूं तो a plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b. अब a क्या है यहाँ पे, a है a minus two, b क्या है यहाँ पे one upon a minus two plus two a minus two, और b की जगह वैल्यू क्या थी one upon a minus two. ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। और यहाँ पे क्या बचा था, यहाँ दो बचा था, दो सब्ट्रैक्ट कर दिया, दो का स्क्वायर क्या होता है चार।
अब इसको आगे क्या करेंगे, अब आगे इसको फर्दर ए माइनस टू का whole square plus one upon a minus two का whole square plus two is equal to four. ये टू यहाँ ले जाओ, फोर माइनस टू क्या आ जाएगा आपका टू। ऑप्शन गिवन है, बिल्कुल गिवन है, आपका आंसर आ जाएगा। दो तरीके से समझाने की कोशिश की है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें आप लोग वैल्यू सीधा जैसे अज्यूम करोगे तो आपका बन जाएगा, मैक्सिमम केसेस पे ये चीज बन जाती है। दूसरा केस क्या आ गया, ये थोड़े से ट्रेडिशनल क्वेश्चंस जो है बहुत बार पेपर में पूछे जाते हैं, तो इसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ये बहुत ज्यादा अलजेब्रा में बहुत बार इस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, अलग अलग तरीके से बनते हैं, वो भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है कि ये कैसे आया, मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। हम लोगों को पहले कोशिश क्या करनी है, हम लोगों को कोशिश करनी है कि इस टर्म को हम इसकी तरह जो हमसे एक्चुअल पूछा गया कि बनाए, कि इसको एक बार पहले दिखे कि किस तरीके से बनेगा। हमने ए को ए माइनस टू की फॉर्म में किया, यहां से दो माइनस कर दिया, इस इक्वेशन से दो माइनस कर दिया, तो हमें एक वैल्यू जो है इस तरीके से मिलती दिखी, और स्क्वायर कर दिया तो आप लोगों को यहाँ पे मिल गया। अभी आप लोग क्वेश्चंस खुद प्रैक्टिस नहीं करोगे, दो से तीन लेक्चर्स आने के बाद आप इसको प्रैक्टिस करना, आप लोगों को खुद चीजें जो है वो समझ आ जाएगी। यहां तक क्लियर है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वापस से इन्होंने क्वेश्चन पूछा है, हमें क्या गिवन है, a cube minus b cube minus c cube, क्या वैल्यू है इसकी, जीरो, और हमसे बोला गया है ए की पावर नाइन माइनस बी की पावर नाइन माइनस सी की पावर नाइन माइनस थ्री ए की cube b cube c cube निकालो। अब यहाँ पे पहले आप देखो क्या इसमें वैल्यू अज्यूम कर सकते हैं, आप लोग खुद सोचो। देखो डिनोमिनेटर में कुछ है नहीं और यहाँ पे जीरो है। मान लो मैं मान लेता हूँ भैया ए भी जीरो था, बी भी जीरो था और सी भी जीरो है। क्या ये वैल्यू जो मैं अज्यूम कर रहा हूँ इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है? बिल्कुल कर रही है। तो यही वैल्यू उठा के आप लोग यहाँ पे डाल दो। जीरो का पावर नाइन माइनस जीरो की पावर नाइन माइनस ये माइनस थ्री इंटू जीरो क्या आ जाएगा आपके पास, जीरो। ऑप्शन में है, बिल्कुल है आपका आंसर। कोई Formula कोई मेथड करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको ये सॉल्व करने का एक ट्रेडिशनल मेथड पता है, आप इसको प्लीज अटेम्प्ट करिए, आप लोगों को खुद आंसर यहाँ पे समझ आ जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? ये क्वेश्चन जानबूझ के इस तरीके का मैंने यहाँ पे लेके आया है ताकि आपको क्लियर हो। नेक्स्ट पे आते हैं। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से दूसरी टाइप का मिलता जुलता क्वेश्चन मैंने यहाँ पे रखा है। अब क्या है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, x y into x plus y is equal to one. पहली चीज, आपको अगर इक्वेशन में ये फिट करवाना है तो आप कैसे करवाएंगे बताइए। क्या आपको कोई नंबर ऐसा दिख रहा है? देखो जीरो आप रख नहीं सकते, ठीक है, जीरो रखोगे तो आपका होगा नहीं, पूरी इक्वेशन जीरो बन जाएगी। पूछा हमें बन गया है, इक्वल टू वन बनाना है। अगर नहीं पता तो आपको इसका एक ट्रेडिशनल मेथड पता होना चाहिए। अब यहाँ पे इसको सबसे पहले तो हमें क्या करना है, कोशिश करनी है कि हम इस इक्वेशन को कुछ हद तक इसकी तरह मिलता जुलता बना दें।
अब कैसे बना सकते हैं, पहला पॉइंट तो आते हैं यहाँ पे ये। अब देखो मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूँ कि x प्लस वाई किसके बराबर हो जाएगा, वन अपॉन एक्स वाई के। ये एक्स वाई मैं उठा के यहाँ डिनोमिनेटर में ले गया, क्लियर है। अब मैं यहाँ पे हमें देखो क्या पूछा गया है, एक्स क्यूब जब दिखता है ना, ये क्यूब की फॉर्म में आ रहा है, तो यानी कि ऑब्वियसली इस पर क्यूब किया गया होगा। और अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ क्यूब बोथ साइड्स, अब ये आपकी वैल्यू बन जाती है कुछ इस तरीके से, one upon x cube y cube. अब a प्लस बी का होल क्यूब, तभी मैंने पहले पेज पे आप लोगों को फॉर्मूला रखे थे, एक दिन का मैं आपको टाइम भी दे दूंगा दूसरे लेक्चर के बीच में, आपको फॉर्मूला सारे याद होने चाहिए, वो बहुत इसमें यूज होते हैं और यही आठ दस फॉर्मूलाज हैं जो आपको इस पूरे चैप्टर में यूज होंगे। अब a प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a प्लस बी का होल क्यूब होता है a cube plus b cube plus three a b into a plus b. ये किसके बराबर हो गया हमारा, एक्स क्यूब वाई क्यूब के बराबर। अब आप लोग देखो अभी भी आपको कोई चीज ऐसी दिख रही है जो आपको पेपर इस पे पूछी गई हो, ये टर्म आपको दिख रही है, यहां तक हम लोगों ने ड्राइव कर दिया, और मैं अगर इसको यहां पे ले जाऊंगा तो ये माइनस में बन जाएगा। मैं इसको ले चलता हूं यहां पे, ये क्या बन गया हमारा, x cube y cube minus x cube minus y cube. ये वैल्यू हमारे पास आ गई। अब ये हमारे पास यहाँ पे है। अब एक चीज को थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, x y into x plus y की वैल्यू हमें क्वेश्चन में ही गिवन थी क्या, वन। तो मैं इसकी जगह वैल्यू वन डाल सकता हूँ, बिल्कुल डाल सकता हूँ, थ्री इंटू वन यानी कि ये वैल्यू आ गई थ्री। ऑप्शन है, बिल्कुल है, और ये हमारा आंसर। दो चीजें आज मैं आपको सिखा रहा हूँ। पहली चीज मैंने आप लोगों को क्या सिखाई है, पहली मैंने आप लोगों को सिखाई है वैल्यू पुट करके आंसर निकालना चीजों का, ठीक है। दूसरी मैं आपको सिखा रहा हूँ साथ ही साथ में जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस बनते हैं, इस तरीके से डिनोमिनेटर में दे दिया जाएगा या आपको इस तरीके से क्वेश्चन दे दिया जाएगा। ये सारे क्वेश्चन प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन है, SSC CGL, CHSL में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आपको इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं वापस आप लोगों के सामने है, P माइनस टू क्यू की वैल्यू है यहाँ पे फोर, और हमसे पूछा गया है P cube minus eight Q cube minus twenty four P cube minus sixty four की वैल्यू निकालना। अब आप लोग पहले तो देखो कि कोई वैल्यू अज्यूम करो जिससे कि आपका P और Q की, जिससे आपकी ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। अब आप इस पर क्या अज्यूम कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे सोचूं अगर P की वैल्यू, बहुत सारे बच्चे मेरे को पता है मेरी तरह हो गए जो सोचेंगे ठीक है यार इसको अगर हम फोर बना दें, इसको माइनस कर दें तो चलो ठीक है, P को मैं एट मान लेता हूँ, Q को मान लेता हूँ मैं टू।
कोई बड़ी बात नहीं, बिल्कुल सही, आप लोग इसको बना सकते हैं, सेटिस्फाई हो सकता है। वही अगर दूसरी जगह मैं सोचूं, मैं मान लेता हूँ कि भैया ठीक है डिनोमिनेटर में तो यहाँ पे कुछ है ही नहीं, तो Q को मैं जीरो मान लेता हूँ और P को अगर मैं डायरेक्ट फोर मान लूँ तो फोर माइनस जीरो तो फोर बनता है, तो मैं इस इक्वेशन को उठा लेता हूँ। अब वैल्यू डाल दी है यहाँ पे फोर का cube minus zero minus zero से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही आएगा, माइनस सिक्सटी फोर, तो चार का cube sixty four minus sixty four, answer आपका आ गया जीरो। ऑप्शन है, बिल्कुल है, आंसर आपका यहाँ से ये बन जाएगा। क्लियर है? अगर यहाँ तक चीजें समझ आ रही है कि किस तरीके से इक्वेशन को आप लोगों को अज्यूम करना है, अगर आप लोग ये करना सीख गए, आपके सिलेबस में मेंशन है बेसिक अलजेब्रिक, तो उसमें आप लोग को के मैक्सिमम क्वेश्चन जो है ना वो इसी अप्रोच से सॉल्व हो जाएंगे। यहाँ तक क्लियर है? अब नेक्स्ट पे आते हैं। अब देखो एक क्वेश्चन और है, मैं इसको आपको यहाँ पे लिख देता हूँ, फिर मैं आपको पहले ट्रेडिशनल वे में भी करवाना सिखा दूंगा। यहाँ पे क्वेश्चन क्या गिवन है, पहले मैंने इसको यहाँ पे सॉल्व कर दिया, x plus one plus x is equal to four, और आपको पूछा गया है find the value of x की power four upon plus one upon x की पावर फोर। अब यहाँ पे आप लोगों ने के दिमाग में भी आएगा कि ठीक है सर, अभी तक आप लोगों ने कहा कि बेसिक फॉर्मूलाज पढ़ लो, बेसिक फॉर्मूलाज हम लोगों ने पढ़ लिए, उसमें तो कहीं पे भी x की पावर फोर तो मेंशन नहीं है, आपने स्क्वायर और क्यूब के ज़्यादा से ज़्यादा हमें फॉर्मूलाज बताए हैं, तो क्यूब तो कहीं मेंशन है नहीं, तो इसको हम लोग कैसे करें। तो अब मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा एक सिंपल सी अप्रोच जो आपको करना सीखना है इस इस टाइप के क्वेश्चंस को करने के लिए। ठीक है, फोर हमारे पास नहीं है लेकिन स्क्वायर तो है, मैं इसको पहले क्या कर दूंगा, मैं इसको स्क्वायर कर दूंगा बोथ साइड्स को, या मैं आपको ट्रेडिशनल तरीके से सिखाऊंगा कि कैसे करना है। इसको मैं स्क्वायर करूंगा तो ये हमारा बन जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है, और a plus B का होल स्क्वायर, ये a है, ये पूरा का पूरा b है। अब इसको क्या लिखूंगा मैं, इसको लिखूंगा x square plus one upon x square plus two x into one upon x किसके बराबर हो जाएगा, सोलह के बराबर, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। X square plus one upon x square plus two किसके बराबर होगा, सिक्सटीन के। आपको ट्रेडिशनल मेथड भी आना चाहिए हर एक ट्रिक्स के अलावा। ये किसके बराबर हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टू फोर्टीन के बराबर। अब वापस से हमें क्या चाहिए, x की पावर फोर चाहिए, मैं फिर से क्या कर दूंगा, मैं स्क्वायर कर दूंगा दोनों साइड्स को। अब ये क्या हो जाएगा, इसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, चलो मैं आपको पूरा सॉल्व करके दे देता हूँ। इसको हम लोग ऐसे लिख देंगे, फोर्टीन का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, ये होगा वन नाइन्टी सिक्स, x की power four plus one upon x की पावर फोर प्लस टू, ये कैंसिल आउट हो जाएगा a और b, ठीक है, ये ए और बी कैंसिल और ये टू यहाँ चले जाएगा तो ये आ जाएगा वन नाइन्टी फोर। यही चीज़ पूछी गई थी और यही आपके सामने यहाँ पे आंसर के तौर पे आ जाएगी। अब कई बार क्वेश्चंस में क्या होता है, कई बार क्वेश्चन में आपको मान लीजिए गिवन है, मैं आपको बताता हूँ, आपको इस तरीके का क्वेश्चन गिवन है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। आपको क्वेश्चन में गिवन था x upon x minus two x plus one is equal to one upon three, और आपको बोला गया है आपको फाइंड करना है one upon x cube plus x cube, इस तरीके से आपको बोला गया है। अब इसको करने का तरीका क्या है, आपको पहले तो देखो अगर वैल्यू पुट करके आपको समझ आता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। वैल्यू पुट करके अगर आपको नहीं आंसर मिलता तो आपको ट्रेडिशनल मेथड्स भी पता होने चाहिए। अब करने का तरीका क्या है, हम लोगों को बस इस फॉर्मूला जो हमें निकालना है उस तक चीज़ों को पहुंचाना है कि एक बेसिक हमें फिगर मिल जाएगी, फिर हम लोग इसको क्यूब करेंगे या स्क्वायर करेंगे, वो सारी चीज़ें उस तरीके से करते हैं। अब इसको करें तो कैसे करें, सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। Three x is equal to x minus, एक सेकेंड, एक्स स्क्वायर है, एक सेकेंड में यहाँ से देख लेते हैं जी, एक्स स्क्वायर है minus two x plus one, ठीक है। थ्री एक्स को यहाँ ले जाएंगे तो ये बच जाएगा minus five x plus one is equal to zero. अब हमें पहला पॉइंट क्या चाहिए, अब हमें पहला चाहिए वन बाई एक्स की फॉर्म में, वो किस तरीके से हम इसको बना सकते हैं। ये बेसिक चीज़ें आपको आनी ज़रूरी है, आप लोग इसको सीखेंगे तो आप लोगों को ये प्रैक्टिस के साथ ही आएगी, क्योंकि यहाँ पे मैं दस क्वेश्चन सॉल्व करके बीस करवा दूंगा उसका ज़्यादा फायदा है नहीं। लेकिन आज मैं सिर्फ आपको एक समझाने के तौर पे कर रहा हूँ कि क्वेश्चंस किस किस तरीके से बन सकते हैं। कुछ अलजबरा के क्वेश्चन इतने ज़्यादा डिफिकल्ट भी बन सकते हैं कि जिसके बारे में हम सोच नहीं सकते, बट हमें हर एक क्वेश्चन को करना आना चाहिए। अब हमें इसको बनाना है, अब कैसे बना सकता हूँ मैं वन बाई एक्स कैसे बना सकता हूँ, सिंपल है, मैं डिवाइड कर देता हूँ पूरी क्वेश्चन को बोथ साइड बाय एक्स, ठीक है। अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ जीरो बाई एक्स, तो देखो जीरो रहा, ये वन बाई एक्स मेरे को चाहिए था, ये मेरा पास आ गया, ये एक्स और एक्स कैंसिल हो गया हो गया, और ये क्या आ गया एक्स। अब यहाँ पे देखो इक्वेशन मेरी कुछ हद तक वैसी बनती हुई दिख रही है, बिल्कुल दिख रही है। अब पूछा गया मेरे को क्यूब पूछा है तो मैं क्यूब कर देता हूँ, मैं क्यूब कर देता हूँ यहाँ पे। अब देखो आप लोग मेरे साथ रिपीट करना, ए प्लस बी का होल क्यूब होता क्या है, इसको क्यूब किया तो ये 125 आ गया। क्या होता है, a cube plus b cube plus three a b into a plus b. यहां तक क्लियर है। अब ये कैंसिल हो गया, ये आया हमारे पास three x plus one by x. अब यहाँ पे देखो x plus one by x की वैल्यू हमारे पास गिवन है पंद्रह, बिल्कुल पंद्रह गिवन है, और पाँच सॉरी, तो ये पाँच क्या हो जाएगा, ये हो गया पंद्रह, ये हमें निकालना है, ये आ गया यहाँ पे, ये मतलब फिफ्टीन है यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं सीधा फिफ्टीन लिख देता हूँ, ये हो गया एक सौ पच्चीस। इसको यहाँ ले जाओ, ये माइनस कर दो, ये आंसर आ गया एक सौ दस। इसको करने की भी शॉर्ट ट्रिक्स है, मैं आपको अभी शॉर्ट ट्रिक्स पे नहीं लेके जा रहा हूँ। इसका आंसर एक सौ दस हो गया। आप लोगों को ये क्वेश्चन समझाना आज की डेट में ज़रूरी है, क्योंकि आपको ट्रेडिशनल मेथड पता होगा तो आप लोग कल को अगर मान लीजिए आप लोगों की इक्वेशन नहीं बनी तो आप लोग तब भी इसको सॉल्व कर पाओगे। यहां तक क्लियर है सारे क्वेश्चंस, तो बहुत अच्छी बात है। अब एक और क्वेश्चन पे चलते हैं, जब हमारी कई बार ऑप्शनल अप्रोच जो है गलत हो जाती है। अब यहाँ पे देखो हम लोगों को क्या गिवन है, हम लोगों को निकालने के लिए बोलिए इसकी वैल्यू। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आएगा ठीक है सर एक्स को हम लोग वन अज्यूम कर लेते हैं, चलो ठीक है कर लेते हैं। ठीक है, मैं इसको एक बार यहाँ पे एक्स को लिख देता हूँ वन। पूछा क्या क्या गया, one plus one upon x, one plus one upon x plus one, one plus one upon x plus two, one plus one upon x plus three. ये गिवन है, ठीक है वन मान लेते हैं। अब one plus one upon one, one plus one plus one two, one plus one plus two three, one plus one upon ये आ गया फोर। ठीक है, अब इसको करेंगे टू, ये आ गया आपका एलसीएम लेके two plus one three upon two, four upon three, five upon four, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे सारे, इधर आ गया फाइव। अब बोलोगे हमने एक्स अज्यूम किया था वन, ये आया फाइव, यानी कि ये हो जाएगा एक्स प्लस फोर। ऑप्शंस में भागोगे सीधा, आप बोलोगे आंसर आ गया ये, ये क्वेश्चन हो जाएगा आपका गलत। अब आप बोलोगे कि ये हुआ तो हुआ कैसे। ऑप्शन नंबर डी को जरा ध्यान से देखो तो क्या ये क्वेश्चन की इक्वेशन भी आपकी फाइव प्लस अपॉन वन फाइव नहीं बन रही, जैसे one plus four upon one, तो क्या ये भी फाइव नहीं बन रही। अब इस तरीके के क्वेश्चंस को कैसे किया जाए, तो देखो मैं आपको इसका भी तरीका बताऊंगा। जब आपको ये इस तरीके से चार ही इक्वेशंस पे गिवन है, आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हो एज it is. अगर सॉल्व कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके अलावा भी एक चीज का ध्यान रखना, जल्दबाजी में क्वेश्चन कभी भी ऑप्शनल अप्रोच से मैच करके आंसर मार्क नहीं कर देना। अब होता क्या है मैं आपको बताता हूं। अगर कल को ये इस क्वेश्चन में जो हम लोगों ने सबसे पहले सॉल्व किया था, इस क्वेश्चन में आपको मान लो एक ऑप्शन दिखता है एस, ठीक है, तब ये कंफ्यूजन जो है वो थोड़ी सी क्रिएट कर सकता है। तो तब आपको इसको थोड़ी सी या तो वैल्यू चेंज करके एक बार ट्राई करना है, या फिर आप लोगों को इसका आंसर जो है, एक सेकंड रुकिएगा, या फिर इसका जो आंसर है आपको अब कैसे निकालना है। अब मैं आपको बताता हूँ इसका आंसर कैसे निकालना है। हम इसी वैल्यू को अज्यूम कर लेंगे। इसको निकालने का तरीका सिंपल है, इस फॉरवर्ड इस पैटर्न को याद रखना। ये पैटर्न जब इस तरीके से चलता है तो आंसर आपका हमेशा x प्लस फोर, इस जो टोटल वैल्यूज होती है उसको ऐड कर देना x पे, अपॉन में x पे आ जाता है। कैसे करेंगे, इसी को कर देते हैं। इसका अगर हम करते हैं एलसीएम लेके x plus one upon x ये हो जाएगा आपका x plus two upon में x plus one, ये आपका हो जाएगा x plus three upon में x plus two, और ये हो जाएगा x plus four upon में x plus three. इसको अगर मैं कैंसिल आउट करता हूँ, ये सब कैंसिल हो गई, ये x आपका तब भी यहाँ पे डिनोमिनेटर जो है वो बच जाता है, इसीलिए इसका आंसर जो होगा वो होगा आपका x plus four upon x। समझ आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं और अच्छे से समझा दूंगा चीज़ों को। आज सिर्फ मैं आपको एक ओवरव्यू देने के लिए लेके आया हूँ चीज़ें कि जो एक अलजेब्रा का डर रहता है कि अलजेब्रा शुरू कहाँ से किया जाए, तो अलजेब्रा के सीधा मैं क्वेश्चंस पे लेके आया हूँ आपको, क्वेश्चंस के साथ ही मैं आपको सीधा करवाऊंगा। एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो अलजेब्रा में आपकी हेल्प करेगा वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। देखो, बहुत बार इस तरीके के क्वेश्चंस जो आते हैं पेपर में आते हैं और ये बेसिक में ही कंसीडर किया जाता है और ये क्वेश्चन आपको पेपर में जरूर दिखेगा किसी ना किसी शिफ्ट में। अगर सीबीटी पेपर हुआ तो आपको ये देखने को मिलता है। SSC CGL प्री की बात करूं या SSC CHSL प्री की, ये क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है। देखो, x की वैल्यू गिवन है हमें seven minus root four root three और हमसे पूछा गया है x plus one upon x की formula. Basic rule number two note कर लेना, ये बुक में अलग तरीके से लिखा होता है। याद रखना, जब कभी भी आपको ये वैल्यू गिवन है इस तरीके से और जो आपको पूछा गया है वन अपॉन एक्स की फॉर्म में, मैं वैसे वन अपॉन एक्स भी निकालना सिखाऊंगा। जब कभी भी इनका स्क्वायर माइनस आप करोगे, यानी कि सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन माइनस फोर का स्क्वायर हुआ सिक्सटीन, रूट थ्री का स्क्वायर हुआ थ्री, रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाता है। जब कभी भी इनका डिफरेंस जो है वन के बराबर होगा तो जो वन अपॉन एक्स की वैल्यू होगी उसमें आपको सिर्फ साइन चेंज कर देना है। कैसे होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। वन अपॉन एक्स आप सीधा ऐसे लिख सकते हो। वापस से एक बार और बता देता हूं, अगर मान लो आपको x की वैल्यू गिवन है टू माइनस रूट थ्री और आपसे कोई पूछता है वन बाय एक्स की वैल्यू क्या होगी, बिना इसको रैशनलाइज करे सीधा आप लोग लिख सकते हैं टू प्लस रूट थ्री। बहुत बार ये जो आज के लेक्चर में चीजें मैं आपको बता रहा हूँ पेपर में बनी ही इस तरीके से जाती है, आपको डाली ही इस तरीके से जाती है कि आपको ये चीज पता है या नहीं। कैसे होता है मैं आपको बता देता हूँ। एक बेसिक कंसेप्ट हम लोगों ने पढ़ा था बचपन में जिसमें हम रैशनलाइज करते हैं चीजों को। अब अगर x की वैल्यू गिवन है हमें seven minus four root three, मुझे वन बाय एक्स पूछा गया, यानी कि ये होगा one upon seven minus four root three. जब रैशनलाइज करते हैं तब कैसे करते हैं, साइन चेंज करके डिनोमिनेटर को और जो यहाँ पे है इसको हम लोग मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं इसी इक्वेशन के साथ, ठीक है। अब ये ऊपर आपका चला जाता है seven root four plus root three upon में अगर मैं बात करूं, ये क्या बना आपका, ये बना आपका a minus b into a plus b. ये दोनों किसके बराबर होते हैं, a square minus b square, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको लिख सकता हूं मैं सेवन का स्क्वायर minus four root three का स्क्वायर। सेवन का स्क्वायर क्या होता है फोर्टी नाइन माइनस फोर का square sixteen into three forty eight. ये क्या बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा आपका वन, यानी कि seven plus four root three. तो ये आ गई वैल्यू। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, इसको अब आपको थोड़ा सा चीजों को ना स्पीड में करना पड़ेगा। बिल्कुल अगर टेक्स्ट बुक पे चले जाओगे तो बहुत मुश्किल हो जाएगा एग्जाम क्वालिफाई करना, जल्दी करना। तो आप लोगों को ये चीज़ सीखनी पड़ेगी जब कभी भी, और मैक्सिमम केसेस में SSC CGL का प्री हो, मेंस हो, CHSL का पेपर हो, कोई भी पेपर हो, उस पर मैक्सिमम टाइम जब आपको x की वैल्यू इस तरीके से दी जाती है ना, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी टू माइनस रूट थ्री करके, अब टू का क्या होता है फोर, रूट थ्री का क्या होता है थ्री, वन होगा, और इसी तरीके से दे दिया जाएगा आपको हर बार, हर बार आपको ये इसी तरीके से दे दिया जाता है, जैसे रूट फाइव माइनस टू कर देगा, ठीक है, x की वैल्यू, और आपको वन बाय एक्स पूछा जाएगा। ये आपको सीधा लिखना आनी चाहिए, सीधा आपको ये साइन चेंज करना और कोई चीज करने की जरूरत नहीं है। रूट फाइव का स्क्वायर होता है फाइव माइनस टू का स्क्वायर होता है फोर। जब भी इनका डिफरेंस वन आता है स्क्वायर का, आप इसको सीधा ऐसे लिखेंगे। अब क्वेश्चन पे आ जाओ, x की वैल्यू क्या है मेरे पास, x की वैल्यू है seven minus four root three plus one by x, और वन बाय एक्स की वैल्यू क्या निकाली है मैंने, वन बाय एक्स की वैल्यू मैंने निकाली है seven plus four root three. अब ये four root three four root three cancel हो गए, सेवन प्लस सेवन फोर्टीन, ऑप्शन में है, बिल्कुल है, आंसर मार्क। तो आज मैं आपको ज्यादा चीजें नहीं करवाऊंगा, बट मैंने आज जितनी चीजें हर एक क्वेश्चन में करवाई है वो अपने आप में एक पूरा चैप्टर है, आप लोगों को पता होना चाहिए। पहली चीज हम लोगों ने आज के क्लास में जो सीखी, और मैं उम्मीद करूंगा कि अगली क्लास में आप लोगों को सबसे पहले तो ये Formula जो है वो टिप पे होने चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि A square plus B square क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square क्या होता है। ये सब फॉर्मूले आप लोगों को टिप्स पे होने चाहिए। इस पे अभी हम लोगों ने, मैंने आज आपको प्रैक्टिस नहीं करवाई क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को चलाएंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने बहुत टाइम बाद मैथ कर रहे हैं। दूसरी चीज़ हम लोगों ने आज सीखी कि किस तरीके से ऑप्शंस डाल के हम लोग वैल्यूज़ को सेटिस्फाई करके भी आंसर निकाल सकते हैं डिफिकल्ट से डिफिकल्ट क्वेश्चन का। कुछ चीज़ें हम लोगों ने सीखी कि किस तरीके से ट्रेडिशनल अप्रोच में क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। आ, हम लोगों का पहला मोटिव ये होना चाहिए किसी भी तरीके से क्वेश्चन को करने का, क्योंकि बहुत तरीके से तोड़ मरोड़ के क्वेश्चंस बना दिए जाते हैं कि क्वेश्चन को पहले उस फॉर्मेट में लाया जाए कि पूछा क्या गया है, फाइनल क्या हमसे पूछा गया है। उसके अलावा हम लोगों ने इसी तरीके से क्वेश्चंस करे, कुछ वैल्यूज को डाल के सीधा आंसर्स निकाले। उसके अलावा हम लोगों ने कुछ ट्रेडिशनल मेथड देखे हैं और कुछ हम लोगों ने देखा कि जहां पे हमारे ऑप्शनल अप्रोच भी गलत हो सकते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान में एक बार जब भी आंसर मार्क करने से पहले बाकी ऑप्शंस भी देख लेने हैं कि दोनों का आंसर वन वन तो नहीं बन रहा या सेम तो नहीं बन रहा। तो ये एक चीज हम लोगों ने यहाँ पे देखी है। इसके अलावा एक हम लोगों ने आज कंसेप्ट पढ़ा यहाँ पे बेसिक रैशनलाइजेशन को किस तरीके से हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो आज मैं इस क्लास को यहीं पे रोकता हूँ। बाकी नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को एक लेवल ऊपर लेके जाऊंगा। अगर क्लास समझ आई है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आई तो तब भी कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना। अगर आप लोगों को कंप्लीट इसके टेस्ट Notes जो भी चाहिए वो आपको हमारी ऐप पर मिल जाएंगे। एक VLW का कोर्स अभी अवेलेबल है, उस पर आपको ये सब मिल रहा है। चार सौ पाँच सौ रुपये में आपको पूरे पाँच हज़ार प्लस MCQs, Video Lectures, हर एक चीज़ वहाँ पे अवेलेबल है। तो अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए bye bye, take care, all the best, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी दीजिए इजाज़त, have a nice day, take care.